दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana के अंदर विधानसभा चुनाव चल रहा है। विधानसभा चुनाव जहां ये राजनीतिक दलों की अग्नि परीक्षा है, वहीं ये जहां प्रत्याशियों के लिए एक चैलेंज है, यानी कि जो चुनाव लड़ रहे हैं, तो इसके साथ साथ ही एक बड़ा चैलेंज, एक बड़ी चुनौती, एक बड़ी अग्नि परीक्षा उन सांसदों की भी है जो अभी हाल ही में चार पाँच महीने पहले चुनकर आए थे। यानी कि जो 25 मई को haryana के अंदर मतदान हुआ था और 4 जून को जो haryana के अंदर सांसद बने, देश के अंदर सरकार बनी, haryana के जो पांच सांसद भाजपा के बने और पांच कांग्रेस के बने, उनकी भी चुनौती है। इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा में हूं फरीदाबाद के सांसद, फरीदाबाद के हैट्रिक सांसद कृष्णपाल गुर्जर, जो लगातार तीसरी बार सांसद हैं, भारत सरकार के केंद्रीय राज्य मंत्री हैं। तीसरी बार सांसद बनने के बाद में जो उनका प्रोफाइल बना, राजनीतिक प्रोफाइल, उनका जो ऑरा हुआ, राजनीतिक ऑरा, वो काफ़ी बड़ा हो गया। ये ज़रूर है कि तीसरी बार की जो उनकी जीत हुई, वो अगर मतों का डिफरेंस देखें, मतों का अंतर देखें, तो वो छोटी तो रही, लेकिन हैट्रिक बनना अपने आप में एक बड़ी बात है। कृष्णपाल गुर्जर 2014 में पहली बार सांसद बने थे, लगभग साढ़े चार लाख, पौने पाँच लाख वोट से जीते थे। दूसरी बार सांसद बने, 2019 का चुनाव हुआ, लगभग साढ़े छः लाख, पौने सात लाख के बीच में सांसद बने। और तीसरी बार अब चुनाव हुआ, तीसरी बार 2024 में जब सांसद बने तो लगभग एक डेढ़ और पौने दो लाख के बीच का उनका मार्जिन रहा, डिफरेंस रहा। दो चुनाव में उनका मुकाबला अवतार सिंह भड़ाना से हुआ और अब की बार उनका मुकाबला महेंद्र प्रताप सिंह से हुआ। अब 2024 का जो विधानसभा चुनाव चल रहा है, ये चुनाव मैं आपसे कह रहा था कि सांसदों के लिए भी चुनौती है। अब आप कहेंगे सांसदों के लिए चुनौती कैसे है? क्योंकि जब भारतीय जनता पार्टी के लिए 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी है, सांसदों को उनकी पसंद के हिसाब से टिकट भी दिए गए हैं, तो उनके बाद में उनसे रिजल्ट की भी उम्मीद है। अगर वो रिजल्ट नेगेटिव जाता है तो फिर सांसदों का जो रिपोर्ट कार्ड बन करके जाएगा मोदी के पास, वो भी उसमें भी कहीं नेगेटिव मार्किंग हो सकती है। इसलिए मैंने आपसे कहा कि उनकी भी अग्नि परीक्षा है। 2019 के चुनाव में haryana का जो विधानसभा चुनाव हुआ था लोकसभा के बाद, फरीदाबाद जिले की 9 विधानसभा सीटें हैं, फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र की जो 9 विधानसभा सीटें हैं उनमें से 7 पर जीती थी भारतीय जनता पार्टी, दो पर जीते थे, एक पर इंडिपेंडेंट और एक पर कांग्रेस। इंडिपेंडेंट भी बाद में bjp के साथ हुए, हालांकि अब अलग ताल ठोक रहे हैं, और एक सीट मात्र कांग्रेस के पास थी।
अब 2024 के चुनाव के लिए सबसे पहले तो बात यह आ जाए कि जो मैं आपको बता रहा था कि कृष्णपाल के लिए चुनौती, तो चुनौती बड़ी बात इसलिए कहा मैंने आपसे क्योंकि कृष्णपाल गुर्जर भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े कद्दावर नेता रहे हैं। भाजपा के वो विधायक, सांसद, मंत्री, प्रदेश अध्यक्ष, प्रदेश में और कई पदों पर, राष्ट्रीय स्तर पर कई पदों पर कृष्णपाल गुर्जर का औरा रहा है। इस चुनाव के अंदर, इस विधानसभा चुनाव के लिए कृष्णपाल गुर्जर को जहां भाजपा ने थोड़ी खुशी थोड़ा गम, मैं अगर ये जोड़ दूं, दोनों दिया। खुशी यूं दी कि उनके चार चहेतों को टिकट मिला। चार विधानसभा क्षेत्रों में कृष्णपाल गुर्जर के चहेतों को भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी बनाया। और गम यूं हुआ कि कृष्णपाल गुर्जर के बेटे देवेंद्र चौधरी को भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी नहीं बनाया। हालांकि वो खुशी गमी के इस दौर से बाहर निकल करके इस समय भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों के प्रचार में जुटे हुए हैं। सभी प्रत्याशियों के नामांकन में लगभग कृष्णपाल गुर्जर साथ थे। आजकल बड़खल में पूरा पसीना बहा रहे हैं। जो मैं आपको बता रहा था, चार प्रत्याशी कृष्णपाल गुर्जर की पसंद के हुए और उनका रिपोर्ट कैसी है, क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि कृष्णपाल गुर्जर के लिए चुनौती और अग्नि परीक्षा। मैंने आपको बताया कि चार टिकट विधायकों के, चार एमएलए कैंडिडेट जो हैं वो कृष्णपाल गुर्जर की पसंद हैं, तो उनमें सबसे पहला नाम आप धनेश अदलखा का ले लें। धनेश अदलखा बड़खल विधानसभा क्षेत्र से कैंडिडेट हैं। भारतीय जनता पार्टी ने उनको प्रत्याशी बनाया। बड़खल विधानसभा क्षेत्र से सीमा त्रिखा लगातार तीन बार कैंडिडेट हुआ करती थी। 2009 का चुनाव हार गई थी, 2014 और 19 का चुनाव वो जीत करके विधायक थी। प्रदेश सरकार में आजकल शिक्षा मंत्री हैं। उनका टिकट कटा और उनका टिकट काट करके धनेश अदलखा को मिला। राजनीतिक हलकों के अंदर ये चर्चा रही कि क्या बड़खल के अंदर कोई कैंडिडेट नहीं था, क्योंकि धनेश अदलखा बड़खल से नहीं आते, धनेश अदलखा ओल्ड फरीदाबाद वाली सिटी सीट से आते हैं। और जो उनको टिकट मिला धनेश अदलखा को, उसके बाद से काफ़ी समय अब लोगों के अंदर राजन मुथरेजा अलग हो गए पार्टी से, सीमा त्रिखा भले ही कहीं दिखती हों, लेकिन मैं कह नहीं सकता कि उनके अंदर वो जोश उत्साह होगा क्या। और जो उनकी एंटी इनकम्बेंसी थी सीमा त्रिखा की, अगर उसके लिए किया गया हो तो फिर उसका भी कोई विशेष बेनिफिट होता धनेश अदलखा को नहीं दिख रहा। और अगर आज की मैं आपको स्थिति बता दूं, विधानसभा चुनाव जब होगा तब होगा, हालांकि हम आपसे चर्चा किया करते हैं, एक वीडियो में आपको बताऊंगा फरीदाबाद की नौ सीटों की, लेकिन मैं भी बात कर रहा हूं कृष्णपाल गुर्जर के समर्थक और कृष्णपाल गुर्जर की अग्नि परीक्षा। धनेश अदलखा की स्थिति अगर आप माने तो बड़खल विधानसभा क्षेत्र के अंदर कोई अच्छी नहीं कही जा रही। धनेश अदलखा के लिए बड़खल विधानसभा क्षेत्र में रेड सिग्नल है, यानी कि उनके लिए जो लोग कहते हैं, जो राजनीति से जुड़े हुए लोग हैं, उनका मानना है कि धनेश अदलखा को टिकट दे करके कोई बेहतरीन फैसला नहीं हुआ। हालांकि फैसला तो जनता का होगा जो पाँच तारीख को मत, मशीनों के अंदर जाएगा ईवीएम में, और आठ तारीख को मतों की गिनती होगी। लेकिन धनेश अदलखा अगर चुनाव हारते हैं तो ये फिर कृष्णपाल गुर्जर के लिए भी नेगेटिव मार्किंग होगी, और ये नेगेटिव मार्किंग मनोहर लाल खट्टर के लिए भी होगी।
अगली विधानसभा की बात करूं तो फिर एनआईटी के अंदर कृष्णपाल गुर्जर के चहेते हैं सतीश फागना। सतीश फागना को टिकट मिला। यहाँ पर देवेंद्र चौधरी भी कैंडिडेट थे, कृष्णपाल के बेटे, लेकिन उनकी बात नहीं बनी। यहाँ पर नगेंद्र भड़ाना कैंडिडेट थे, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से टिकट की इच्छा थी, उनकी बात नहीं बनी। नगेंद्र भड़ाना इस समय इंडियन नेशनल लोकदल और बीएसपी के कैंडिडेट के तौर पर चुनाव मैदान में हैं। उनकी जो Social Media में पोस्ट देखता हूँ उसके अंदर वो ठीक ठाक भीड़ ले रहे हैं। नीरज शर्मा कैंडिडेट हैं, कांग्रेस के पाँच साल से कैंडिडेट एमएलए थे, वो भी चुनाव मैदान में हैं। अलग से जब चर्चा होगी तो बात करेंगे। लेकिन जो सतीश फागना जिनको टिकट भारतीय जनता पार्टी का मिला और जिनके लिए कहा जाता है कि वो कृष्णपाल गुर्जर की अनुशंसा पर टिकट हुआ, तो राजनीतिक हवाएं तो संदेश दे रही हैं कि ये अनुशंसा कृष्णपाल गुर्जर जी की तो हुई, लेकिन जनता की अनुशंसा उस पर नहीं हो पा रही। यानी कि बहुत बहुत पीछे बताए जा रहे हैं सतीश फागना एनआईटी विधानसभा में। एनआईटी ऐसी विधानसभा है जहां भारतीय जनता पार्टी आज तक चुनाव नहीं जीती। 2009 और 19 में तो पिता पुत्र बने, शिवचरण लाल शर्मा बने 2009 में और उनके बेटे नीरज शर्मा बने 2019 में। बीच में 2014 में बने नगेंद्र भड़ाना इनेलो और के टिकट पर कैंडिडेट पर वो एमएलए बने थे। यहाँ पर सतीश फागना की स्थिति भी अच्छी नहीं बताई जा रही। ये दूसरा कृष्णपाल गुर्जर जी के लिए है कि यहाँ उनके लिए भी थोड़ी सी समस्या है। तीसरी बात मैं अगर आपसे करूँ तो अगर आप देखें तो सतीश फागना के लिए भी यहाँ पर रेड सिग्नल है। रेड सिग्नल से येलो सिग्नल पर भी आना मुश्किल होता है और फिर येलो से ग्रीन पर जाना तो बहुत टफ बात लगती है। तो मैं आपको इसलिए बताया कि सतीश फागना की स्थिति भी कोई बहुत अच्छी नहीं बताई जा रही। तीसरी विधानसभा जिनमें कृष्णपाल गुर्जर के चहेते को टिकट मिला वो है होडल विधानसभा। हरेंद्र रामरतन को यहाँ टिकट मिला है। यहाँ पर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान चुनाव लड़ रहे हैं। हरेंद्र रामरतन चुनाव मैदान में हैं। कल मैं उनका प्रोग्राम देख रहा था, जो टूर प्रोग्राम आज के लिए है, उसमें मात्र तीन कार्यक्रम उनके थे। यानी कि विधानसभा चुनाव जब पीक पर है और ऐसे नेता जिनको टिकट अंतिम क्षणों में मिला हो, क्योंकि 11 तारीख को टिकट डिक्लेयर हुआ था, इस लिहाज में भी, इस समय पर भी अगर चुनाव प्रचार में तेजी नहीं है तो फिर आप समझ सकते हैं कि स्थिति वहाँ की क्या हो सकती है। राजनीतिक लोग होडल विधानसभा को भी मान रहे हैं कि हरेंद्र रामरतन के लिए रेड सिग्नल है। अगर वो रेड सिग्नल हरेंद्र रामरतन के लिए है तो समस्या थोड़ी सी कृष्णपाल गुर्जर के लिए भी ज़रूर है, क्योंकि ये कृष्णपाल गुर्जर जी की अनुशंसा पर टिकट मिला होडल वाला। चौथा जो कृष्णपाल गुर्जर जी की अनुशंसा पर टिकट हुआ वो है हथीन विधानसभा क्षेत्र, मनोज रावत। यहाँ पर bjp के कैंडिडेट के तौर पर प्रवीण डागर जो निवर्तमान विधायक हैं वो भी थे, केहर सिंह रावत जो पूर्व विधायक हैं वो भी थे, लेकिन टिकट मिला मनोज रावत को और मनोज रावत को माना जाता है कृष्णपाल गुर्जर जी का सबसे करीबी, और कहा जा रहा है कि यह टिकट भी कृष्णपाल गुर्जर जी के सहमति से, उनके अनुशंसा से मिला। मनोज रावत की स्थिति आप ये माने कि वहाँ पर पहला चुनाव है जिसके अंदर बड़ी संख्या में जाट कैंडिडेट, हिंदू कैंडिडेट हैं। और वहाँ का चुनाव कुछ ऐसा रहा है हमेशा, हथीन विधानसभा क्षेत्र का हिंदू वर्सेस मुस्लिम चुनाव बन जाया करता है, हिंदू वर्सेस मेव। और इस चुनाव के अंदर अकेले जिस गांव के मनोज रावत कैंडिडेट हैं, उन्हीं के गांव से केहर सिंह रावत हैं पूर्व विधायक, दोनों मैदान में हैं। उन्हीं के पाल के तीसरे नेता हैं कर्नल राजेंद्र रावत, चुनाव मैदान में हैं। भारतीय जनता पार्टी के जिले के उपाध्यक्ष थे रविंदर सहरावत, सहरावत पाल के नेता हैं, जेजेपी के चाबी लेकर के मैदान में हैं, शायद ताला खोलने। और पांचवें कैंडिडेट यहाँ पर जिला परिषद की सदस्य हैं, उनकी धर्मपत्नी Dharmendra Dharmendra Singh advocate, bar association Palwal के अध्यक्ष रहे हैं, सरपंच रहे हैं कई बार, तो वो भी चुनाव मैदान में हैं, लाभ लश्कर लेकर चल रहे हैं पूरा। और इन सबको देखते हुए बताया जा रहा है कि जनता तो क्या लगाएगी, इन पांच कैंडिडेट होने की वजह से मनोज रावत पर रेड सिग्नल लग गया है। चुनाव मैदान में आना के बाद से ही ये चर्चा शुरू हो गई और अब हथीन विधानसभा क्षेत्र में भी कृष्णपाल गुर्जर के लिए चुनौती है। तो अगर अगली विधानसभा की आपसे मैं बात करूं तो दो विधानसभा ऐसी हैं इसी फरीदाबाद लोकसभा में, जिन नेताओं को भारतीय जनता पार्टी का टिकट मिला है वो कृष्णपाल गुर्जर के धुर विरोधी माने जाते हैं। उनका कृष्णपाल गुर्जर के साथ एक ही पार्टी में रहते हुए छत्तीस का आंकड़ा है। कभी हमराह हुआ करते थे, अलग अलग राहें हैं। एक तरफ विपुल गोयल हैं, फरीदाबाद 89 की विधानसभा सीट से अगली वीडियो में आपसे चर्चा करूंगा। विपुल गोयल के लिए भी ये कहा जा रहा है कि जितना आसान चुनाव समझा जा रहा है उतना आसान नहीं है, अगले वीडियो में बताऊंगा। लेकिन यहाँ कृष्णपाल जी के लिए दोहरा संकट है। अगर उनका चुनाव आसान है, वो चुनाव जीतते हैं, तो भी ये संकट ये है कि अपने जो चहेते थे वो हार रहे हैं और वो जीत रहे हैं। और अगर विपुल गोयल चुनाव हारते हैं तो फिर और संकट दूसरा बन जाता है कि शहरी सीट पर भी बात नहीं बन पाई। जो मैं अगली सीट कह रहा हूँ, तिगांव विधानसभा। तिगांव विधानसभा की स्थिति यह है कि वहाँ पर राजेश नागर जो निवर्तमान विधायक है उनके पास फिर से टिकट है। लेकिन प्रमुख बात यह है, जो प्रमुख प्रतिद्वंदी रहे हैं हमेशा कांग्रेस पार्टी के कैंडिडेट के तौर पर, जिनके पास लगातार तीन चुनाव टिकट मिलता रहा, लेकिन अब की बार कांग्रेस ने उनका टिकट काट दिया, ललित नागर। अब की बार वो निर्दलीय मैदान में है। रोहित नागर जो यशपाल नागर कांग्रेस नेता हैं, उनके बेटे हैं, वो मैदान में हैं। रोहित नागर को तो आप साइड कर दीजिए, चुनाव में कुछ दिखता ही नहीं उनका तो। अगली बात मैं आपसे करूं अगर, तो फिर चुनाव बीच में आता है राजेश नागर और ललित नागर के बीच में। अगर राजेश नागर चुनाव जीतते हैं, मैंने आपको वही बताया जो स्थिति फरीदाबाद सिटी वाली सीट पर है यही तिगांव पर है। तिगांव विधानसभा क्षेत्र कृष्णपाल गुर्जर का पैतृक अपना विधानसभा क्षेत्र है। 2009 में तिगांव से विधायक बने थे कृष्णपाल गुर्जर। और अगर राजेश नागर चुनाव जीत जाते हैं तो भी संकट, और चुनाव हार जाते हैं तो भी संकट।
जीत जाते हैं तो क्रेडिबिलिटी का संकट और हार जाते हैं तो फिर पार्टी को दिक्कत। ये छह विधानसभा हो गई। अब बची तीन विधानसभाएँ। बल्लभगढ़ विधानसभा की स्थिति इस समय ऐसी हुई पड़ी है कि मूलचंद शर्मा वहाँ टिकट तो लेकर के आए, भारतीय जनता पार्टी से दो बार के विधायक हैं, उद्योग मंत्री और आजकल haryana सरकार के उद्योग मंत्री हैं, पहले परिवहन मंत्री थे। शारदा राठौर कांग्रेस से प्रतिद्वंदी हुआ करती थी, कांग्रेस ने टिकट दिया नहीं, इंडिपेंडेंट चुनाव मैदान में है। आठ तारीख को पता चलेगा क्या होता है, लेकिन राजनीतिक हवाएँ यहाँ का कुछ ऐसा कह रही हैं कि शारदा राठौर भी कमज़ोर नहीं है, सिंपथी उनको भी मिल रही है, सहानुभूति मिल रही है। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के वोट काटने वाले कैंडिडेट आप देखें तो राव राम कुमार चुनाव लड़ रहे हैं, निर्दलीय कैंडिडेट के तौर पर चुनाव मैदान में है वो भी, और उनके लिए कहा जा रहा है कि वो ठीक ठाक कंडीशन में वोट ले जाएंगे। जिनको कांग्रेस का टिकट मिला पराग शर्मा, मूलचंद शर्मा के ही गांव की हैं। मूलचंद शर्मा का जो राजनीति है वो पराग शर्मा के पिता पंडित योगेश शर्मा जो एमएलए रहे थे 87 में, उनके साथ की राजनीति है, उनके साथ राजनीति शुरू हुई है उनकी। बल्लभगढ़ के अंदर अगर चुनाव मूलचंद शर्मा जीत जाते हैं तो श्रेय उनको ही मिलेगा, अगर चुनाव हार जाते हैं तो फिर कहीं ना कहीं ठीकरा थोड़ा बहुत तो कृष्णपाल गुर्जर जी पर भी फोड़ा जाएगा। हालांकि मैंने आपको बता दिया कि स्थिति यहाँ कुछ कह नहीं सकते, येलो सिग्नल पर है मूलचंद शर्मा यहाँ पर। अगली विधानसभा की बात करूं तो फिर आ जाती है पृथला विधानसभा। दीपक डागर का नाम चला था चर्चाओं में, कृष्णपाल गुर्जर के हनुमान कहे जाते थे दीपक डागर, टिकट मिला नहीं, निर्दलीय चुनाव मैदान में है। टेकचंद शर्मा को भारतीय जनता पार्टी का टिकट मिला। टेकचंद शर्मा पृथला के 2014 में विधायक रहे हैं, 2019 में चुनाव लड़े नहीं थे, 2014 वाले गिले शिकवे उनसे लोग अब कर रहे हैं। बात यहां पर एक और भी आती है दोस्तों, टेकचंद शर्मा भाजपा के कैंडिडेट हैं, लेकिन यहां बताना पड़ रहा है कि उनके संबंध कृष्णपाल गुर्जर जी से बहुत अच्छे हैं। आखिर ये जरूरत क्यों पड़ रही है, बड़ा सवाल ये आ जाता है। और जो मतदाता होता है, जो पब्लिक होती है, बड़े अंदर तक गहनता में जाती है। इसलिए मैंने आपको बता रहा हूँ कि पृथला विधानसभा क्षेत्र में भी कांटे का संघर्ष माना जा रहा है और उस संघर्ष के अंदर एज जो है वो रघुवीर सिंह तेवतिया कांग्रेस कैंडिडेट को है। इस हिसाब से अगर टेकचंद शर्मा जी कहीं पिछड़ते हैं तो टेकचंद शर्मा जी तो पिछड़ेंगे ही पिछड़ेंगे, वो कहीं ना कहीं कृष्णपाल जी पर भी जरूर आएगा और आक्षेप लगेंगे कि क्योंकि दीपक डागर चुनाव मैदान में थे। और अगली विधानसभा की बात करूं तो अगली विधानसभा है पलवल। पलवल में करण सिंह दलाल एक बार से फिर मैदान में है कांग्रेस के टिकट पर, सामने है गौरव गौतम। गौरव गौतम को जो टिकट मिला वो भारतीय जनता पार्टी के आला कमान की पसंद थी, यानी कि आला कमान की पसंद से वो टिकट लेकर के आए। बता रहे हैं उनकी रैली के लिए, उनके चुनावी सभा करने के लिए मोदी भी आएंगे।
उनकी चुनावी सभा करने के लिए आज बनवारी लाल पहुंचे हुए थे और बता रहे हैं तमाम भाजपा के बड़े छोटे नेता आएंगे, लेकिन वहां का जो चुनाव है, पलवल विधानसभा का चुनाव, आप उसको आसान न समझें। करण सिंह दलाल के साथ में जहां लोगों की सहानुभूति है कि उनको लोकसभा का टिकट नहीं मिला था, दूसरी बात करण सिंह दलाल इस समय बड़े सॉफ्ट होकर लोगों से मिल रहे हैं। चुनाव प्रचार में जो चल रहा है आजकल, उसमें एज करण सिंह दलाल को मिल रहा है और बताते हैं गुप्तचर विभाग की जो खबर है वो भी यही है कि करण सिंह दलाल चुनाव जीतने की तरफ हैं। इस लिहाज से मैं आपको बता रहा हूं कि अगर, क्योंकि गौरव गौतम हाईकमान के बहुत चाहते हैं, अगर गौरव गौतम चुनाव हारते हैं तो गौरव गौतम तो हारेंगे ही, उनको तो जो होगा, लेकिन वो ज़रूर बात पहुंचाएंगे कि मदद नहीं मिली थी, मदद नहीं मिली थी, क्योंकि हमेशा हुआ करता है। इसलिए मैंने कहा कि कृष्णपाल गुर्जर के लिए ये चुनाव बहुत बड़ा चुनौती का चुनाव है, 2024 का चुनाव। कृष्णपाल गुर्जर के मैंने आपको चार चहेते बता दिए जिनको टिकट मिली, दो ऐसे नाम बता दिए कि जिनमें पार्टी के अंदर भी रह करके गंगा, <clears throat> जिनमें कि पार्टी के अंदर रह करके भी रेल की पटरियों की तरह है कि कभी मिलते नहीं आपस में, और तीन कैंडिडेट मैंने आपको और बता दिए। आप हमारी बात से कितना सहमत हैं? क्या वाकई ये चुनाव कृष्णपाल गुर्जर के लिए कोई चुनौती है? आपको क्या लगता है फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र की नौ विधानसभाओं में किन सीटों पर कांग्रेस मजबूत है और कौन सी सीटें भारतीय जनता पार्टी ले सकती है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।